नमस्कार, आज के इस वीडियो में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं अजय चौहान। आज के इस वीडियो में मैं बात करूंगा कल्कि भगवान के अवतार से जुड़े हुए उस रहस्य की जिसको कहा जाता है कि कल्कि भगवान का अवतार समय से पहले हो रहा है, यानी कि चार लाख बत्तीस हज़ार वर्ष अभी कल्कि अवतार को आने में, मतलब संपूर्ण कलयुग में बचा हुआ है। यानी कि चार लाख बत्तीस हज़ार में से अभी पाँच वर, पाँच हज़ार वर्ष ही बीते हैं और अभी से ये कयास लगाए जा रहे हैं कि कल्कि अवतार हो चुका है या फिर होने वाला है। तो इसमें ऐसा क्या कारण है कि कल्कि अवतार समय से पहले हो रहा है, यानी कि आज यदि हम कहें कि कल्कि का अवतार हो रहा है या हो चुका है, तो ऐसा क्या कारण है कि कल्कि का अवतार समय से पहले हो रहा है? तो मैंने अपना एक लेख, पहले एक लेख लिखा था जो अपने रिसर्च वर्क के आधार पर मैंने स्वयं लिखा था। अपने एक ब्लॉग है मेरा धर्मवाणी डॉट कॉम, वहाँ पर आप देख सकते हैं कि सच होने वाली है भविष्य मालिका की भविष्यवाणी। तो इस विषय पर मैंने ये लेख लिखा था। अब उस लेख का आधार क्या रहा ये भी मैं आपको बता दूं। तो सोशल मीडिया में, यानी कि वेबसाइट्स वगैरह में और अलग-अलग लोगों की जो, जो कहना था या भविष्य मालिका के आधार पर जिन लोगों ने कहा, मैंने उनको कोट किया और उन्हीं के आधार पर उसको बनाने का प्रयास किया उस आर्टिकल को। तो उसमें काफ़ी माथापच्ची की, काफ़ी समय बिताया। उसके बाद कहीं जाकर के मुझे ऐसा लगा कि लगभग ये चीज़ सटीक बैठती है जो सोशल मीडिया में ये सब चीज़ें कही जा रही है। हालांकि हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया में या जो व्यावसायिक स्तर पर जो पत्रकारिता होती है उसमें कल्कि भगवान का जिक्र कहीं नहीं होता इस अवतार होने के बारे में, अभी जो समय से पूर्व जो जिसकी बात चल रही है। तो ऐसा क्यों है ये हम अलग बताएंगे, लेकिन बात यह है कि यदि वो इसको नहीं रिपोर्ट कर रहे हैं या नहीं ले रहे हैं तो इसका मतलब ये नहीं है कि वो लोग नहीं जानते। सोशल मीडिया के माध्यम से हमको ये आभास हो जाता है कि भारत का खास करके कोई भी व्यक्ति अब इससे अछूता रहा हो इस खबर से, चाहे वो पत्रकार हो, नेता हो, राजनेता हो, या फिर कोई भी बड़े स्तर का व्यापारी हो, उद्योगपति हो, या किसी भी प्रकार का कोई व्यक्ति हो, वो सभी को लगभग इस बात की जानकारी है। वो किसी भी धर्म का हो उससे भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। लेकिन बात ये आती है कि यदि कल्कि का अवतार समय से पूर्व हो रहा है, उसका कारण ये हो सकता है कि पाप पाप अधिक बढ़ गए हो धरती पे, अत्याचार अधिक हो रहे हो, या फिर और भी कई प्रकार की विपत्तियां आ रही है, या फिर हो सकता है कि समय अवधि ही पाँच हज़ार रही हो। लेकिन यदि समय ही अवधि ही पाँच हज़ार की लगभग रही हो कलयुग की, तो हमारे पुराण जो कह रहे हैं कि चार लाख बत्तीस हज़ार वर्ष टोटल इसकी आयु है कलयुग की, तो फिर या तो पुराणों में गलत दिया हुआ है या फिर भविष्य मालिका गलत कह रही है, दोनों में से कोई एक गलत है। अब गलत यदि हम कहें कि पुराण गलत है तो पुराणों को हम शुरुआत से मानते आ रहे हैं, और ये कलयुग में भी थे, कलयुग में तो है ही, द्वापर युग में भी थे, त्रेता युग में भी थे, सतयुग में भी थे। तो ये पुराण वगैरह, वेद वगैरह ये पहले से चलते आ रहे हैं। लेकिन भविष्य मालिका जो है पिछले पाँच छः सौ वर्षों से ये आ, आ, इसका आधार है। पाँच सौ छः सौ वर्ष पहले ही यह रची गई है। अब ये भविष्य मालिका कहती है कि धरती पर बहुत ज़्यादा पाप, अत्याचार ये सब बढ़ते जा रहे हैं और बढ़ और लगातार बढ़ते जा रहे हैं और अगले 500-600 वर्षों में ये कलयुग समाप्त हो जाएगा। इस आधार पर यदि ये चलता रहा तो तो कहीं ना कहीं हम भविष्य मालिका को आधार मान सकते हैं कि हाँ वो ठीक कहती है। इसी तरीके से अगर हम पुराणों को माने तो पुराणों में भी यही उल्लेख है कि जब ऐसा हो जाएगा, वैसा हो जाएगा, ये हो जाएगा, वो हो जाएगा, यानी कि अल्प आयु में ही जो कन्या है वो माता बन जाएगी और विवाह की आयु घट जाएगी। और जैसे हम अभी हम देखें कि इराक में और अफ़गानिस्तान तरफ और उधर हम मिडिल ईस्ट के कुछ जो बहुत ही मतलब पिछड़े हुए देश है कुछ दो तीन, उनमें अगर हम जाएं तो वहाँ पर यही सब कुछ हो रहा है और देखने को मिल रहा है। अभी अभी हमने सुना है कि एक नया कानून बना वहाँ पर कि नौ साल की जो बच्ची होगी उसका विवाह कर दिया जाएगा। तो यहाँ स्वयं अंदाज़ा लगा सकते हैं कि नौ साल की बच्ची को हम यहाँ पर कैसा पूजते हैं और वहाँ पर वो किस प्रकार से उसको यूज़ करेंगे। तो ये दोनों विरोधाभास नहीं कहा जा सकता, दोनों का कहीं ना कहीं ऐसा कनेक्शन है कि अभी जो भारत भूमि बची हुई है मलेच्छ होने से, हालांकि यहाँ पर भी लगभग वही स्थिति पहुँच गई है, लेकिन अभी भी बची हुई है, तो उसका आधार यही है कि अभी भी हम कन्या का पूजन करते हैं, नौ से दस बारह वर्ष की कन्या तक का हम पूजन करते हैं, लेकिन वो वहाँ पर उल्टा कर रहे हैं उसका। तो ये एक चलो मान लिया। अब दूसरी बात यह है कि हम कहें कि ब्राह्मणों का अपमान हो रहा है, तो वो भी सत्य है कि ब्राह्मणों का अपमान होने का अर्थ यह है कि यदि वेदों में पुराणों में कहा गया है कि ब्राह्मण इस पृथ्वी पर साक्षात देवता का रूप है, यानी कि ब्राह्मण जहाँ कहीं भी है उसको देवता माना जाए। अब हम दूसरे देशों में अगर हम जाएं, कहीं अन्य स्थानों पर जाएं, भारत भूमि छोड़ करके अन्य स्थानों पर, तो वहाँ पर ब्राह्मण का कोई अस्तित्व नहीं है। ऐसे ही बहुत सारे उदाहरण हम देख सकते हैं। तो ये एक आधार इसको माना गया है कल्कि पुराण के अनुसार, और भविष्य मालिका भी यही इंगित करती है। तो भागवत पुराण और आप मेरे पीछे देख सकते हैं कि भविष्य महापुराण मेरे साथ है, तो इसमें भी कुछ इसी प्रकार की बात कही गई है कि कब क्या होने वाला है। तो जो भविष्य मालिका लिखी गई है उसमें कुछ पॉइंट दिए गए हैं, तो वो पॉइंट मैंने नोट किए, उन पॉइंट्स के आधार पर मैं आप लोगों को बात की जानकारी दूंगा कि क्या वजह है कि समय से पहले कलयुग समाप्त हो रहा है। और उसके अलावा अन्य जो माध्यम है या अन्य तरीके हैं, या फिर हम कह लें कि कल इससे एक और वीडियो की मैं तैयारी कर रहा हूँ, वो शायद चार पांच वीडियो की एक सीरीज़ बन सकती है इसमें। तो उस सीरीज़ में मैं ये बताने का प्रयास करूँगा कि कल्कि भगवान ये यानी कि ये कलयुग जो है उस कलयुग की शुरुआत कैसे हुई और कलयुग नाम कैसे पड़ा और ब्रह्मा जी ने इसको ये कलयुग नाम दिया और कलयुग की रचना की उन्होंने। तो वो कलयुग एक समय अवधि न होकर के एक व्यक्ति विशेष हम उसको कह सकते हैं कि वो एक व्यक्ति विशेष है, क्योंकि ब्रह्मा जी ने ही सृष्टि की रचना की है और उन्होंने ही इस युग की भी रचना की है। यानी कि उस इस युग में हम जितने भी लोग हैं, इस मृत्यु लोक में हम सब हैं, तो हम सब कलयुगी कहलाते हैं। और हम कलयुगी कहलाते हैं तो हम कलयुग स्वयं हम कलयुग हैं। और हमारे अंदर जो आत्मा है या फिर हमारे अंदर जो भी भावनाएं होती हैं और मर्म होता है, वो सभी कुछ कलयुग कहा जाता है। तो ये कैसे कहा जाता है और क्या कहा जाता है, इन सब के विषय पर मैं कुछ नोट्स बनाकर तैयारी कर रहा हूँ और इसके आधार पर फिर मैं अगला वीडियो एक तैयार कर रहा हूँ, करने की कोशिश कर रहा हूँ। तो सबसे पहले हम आते हैं कि भविष्य मालिका में जो भविष्यवाणियाँ हैं उनके कुछ नंबर्स दिए गए हैं। तो पूरे नंबर्स तो मुझे नहीं मिले। अगर मैं कैलकुलेशन करूं कि चार लाख बत्तीस हज़ार में से सिर्फ पाँच हज़ार वर्ष ही शेष रहते रहते हैं, तो बाकी के जो समय अवधि है वो कैसे डिवाइड हुई और किस किस कारण से कहाँ कहाँ उसका क्षरण हुआ, यानी कि कैसे कट गया वो समय। यानी कि हम कहें कि जैसे एक व्यक्ति की आयु अगर हम अपनी माने तो हमारे दस वर्ष बालपन में बीत गए, दस से फिर बीस वर्ष हमारी एजुकेशन में बीत बीत गए और बीस से फिर चालीस वर्ष हमारे कम, काम धंधा, नौकरी करना, ये करना, वो करना, उसमें उस, उसके बाद फिर प्रौढ़ अवस्था में व्यक्ति पहुंच गया। तो एक ये एक डिवाइड किया गया है आयु को। इसी प्रकार से हमारे ये कलयुग का जो क्षरण हुआ है वो किस प्रकार से हुआ, उसको मैं आपको सिंपल सी भाषा में मैं अपने जो लिखा है आप उसको खुद भी देख सकते हैं धर्मवाणी डॉट कॉम पर। इसका शीर्षक है सावधान सच होने वाली है भविष्य मालिका की भविष्यवाणी, धर्मवाणी डॉट कॉम पर। तो उसके आधार पर मैं आप लोगों को यहाँ पर बताना चाहता हूँ। तो ये है कि सबसे पहले मैं आप लोगों को बता दूं कि विष्णु भगवान की पूजा न करने के कारण, यानी कि पृथ्वी पर शासन जो चला रहे हैं वो भगवान विष्णु चला रहे हैं, और अगर हम उन्हीं को नहीं पूजेंगे, उन्हीं को नहीं मानेंगे, तो वो हम एक तरह से हम कहते हैं कि संविधान का यदि पालन नहीं करेंगे तो हमें दंड भुगतना पड़ेगा। नियम कानून तोड़ने पर सड़क पर चल चलने में, या फिर हम हाउस टैक्स नहीं देंगे, या फिर हम अन्य प्रकार के टैक्स नहीं देंगे, तो वो नियमों का उल्लंघन होगा। उसी प्रकार से भगवान विष्णु इस संपूर्ण जगत के राजा हैं, तो उन राजा का अपमान करना या फिर उनके नियमों का पालन न करना एक असंवैधानिक स्थिति मानी जाएगी आज के युग में अगर हम माने तो। तो यहाँ पर उनका अपमान करना, उनकी पूजा ना करना, उनको मतलब कई लोग कहते हैं कि ये सब चीज़ें बकवास है, दकियानुसी है, इनको नहीं मानना चाहिए। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को ये बता दूं कि ऐसा करने वाले लोगों का मतलब कुल मिला के सात हजार वर्ष कम हुए हैं इस कलयुग से। कलयुग से सात हजार वर्ष कम हुए हैं, तो वो इसीलिए हुए हैं क्योंकि भगवान विष्णु की पूजा न करना, उनको न मानना, उसका नतीजा है। और यदि मैं कहूँ कि मैं बचपन से भगवान विष्णु को मानता आ रहा हूँ, तो वो अपने स्वयं के लिए मैंने अच्छा किया है। लेकिन मैं कहूँ कि ऐसे एक लाख लोगों ने भगवान विष्णु को माना है, तो इसका मतलब ये है कि बाकी लोगों को क्षमा कर दिया जाए, तो ऐसा भी नहीं हो सकता, क्योंकि वो बाकी लोगों जो है वो जो पाप कर रहे हैं उसी को सबके ऊपर अब इम्प्लीमेंट किया जाएगा। और जो एक लाख लोग हैं जो विष्णु को मान रहे हैं, सपोज मैं मान रहा हूँ भगवान विष्णु को, तो ये मेरे स्वयं के अकाउंट में जाएगा, ना कि पूरी पृथ्वीवासियों के लिए अकाउंट में जाएगा कि हाँ सबने मान लिया उसको, आ, मतलब कि एक एक दिन या एक एक घंटा सब में डिवाइड करके और उस कम कर दिया जाए, उस समय को अवधि बढ़ा दी जाए, तो ऐसा भी संभव नहीं है। इसी प्रकार से हम कहें कि तुलसी पूजा न होने के कारण, तुलसी माता की पूजा न होने के कारण लगभग पाँच हज़ार वर्ष और कम कर दिए गए, तो ये हुए बारह वर्ष।
सात और पाँच बारह वर्ष, बारह हज़ार, सात, सात और पाँच बारह हज़ार वर्ष। तो ये बारह हज़ार वर्ष कलयुग के कम हुए। इसके बाद हम आते हैं कि अभक्ष का भक्षण करने की घटनाओं से आठ हज़ार वर्ष कम हुए। अभक्ष यानी कि अंडा, मांस, मछली, मुर्गा, बकरा, भेड़, बकरी, जो भी है ये जो खाया जाता है, और, और आजकल तो गाय को भी खाया जा रहा है। तो ये सब का जो पाप लग रहा है, इस पाप के कारण कलयुग की जो आयु है वो आठ हज़ार वर्ष कम हो रही है। यानी कि हम इसको ऐसे माने कि ये जो कलयुग है यही व्यक्ति का शरीर है और इसमें आप अनाप शनाप कुछ भी ठूसते जाएंगे, खाते जाएंगे, कुछ भी अनियमित रहेगा, अनार्य आप बनते जाएंगे। यानी कि आर्य तो एक सभ्य पुरुष हो गया, अनार्य, अनार्य तो यानी कि आप मलेच्छ या कुछ अन्य, जैसे भी आप अपनी मानसिक स्थिति को भी डावाडोल कर देंगे, शरीर की संरचना को ख़राब कर लेंगे, पेट निकल आएगा, कुछ भी उबड़ कुबड़, और मतलब आप हर एक प्रकार से आप शरीर को दंड देंगे। तो ये एक प्रकार से कलयुग का क्षरण हो रहा है। इसी प्रकार से यानी कि हम जो भी उल्टा सीधा खा रहे हैं, अनाप शनाप, जब चाहे सो जाएं, जब चाहे उठे, काम करें ना करें, तो हमारा शरीर खराब हो जाता है। उसी प्रकार से हम ये सब चीज़ें अगर उल्टा सीधा पूजा पाठ पद्धति ना अपनाएं, नियमों को ना माने, और हम तुलसी पूजा ना करें, पूजा पद्धति को ना अपनाएं, विष्णु जी को ना माने, और अगर हम उल्टा सीधा कुछ भी खाएंगे तो ये सेहत जैसे गिरती है व्यक्ति की, उसी प्रकार से आयु घटती है और इसी प्रकार से कलयुग की आयु भी घट रही है। तो ये आप इसको एक बहुत अच्छा उदाहरण मान सकते हैं। इसी प्रकार से पितृ मातृ द्रोह की घटनाओं के कारण तेरह हजार वर्ष कम हुए। माता पिता और अपने बड़ों का आदर न करना, इसके कारण तेरह हजार वर्ष कम हुए इस कलयुग के। इसी प्रकार से परधन अपहरण, परधन अपहरण यानी कि चोरी, डकैती, डाका या बेवजह का छीना झपटी या कुछ इस तरह का पराये व्यक्ति का धन अपने अंडर में करना और उसको फिर अय्याशी करना, उस पर मौज करना, मस्ती करना, तो ये भी हुआ उसी प्रकार से एक आ, कह सकते हैं कि वो अप, आपको आ, खुद आ, कमाना नहीं है बल्कि दूसरे के धन पर आश्रित होना और छीना झपटी करके उसको चोरी डकैती करके उसका आ, दोहन करना। तो ये भी, इसमें भी हमको दस हज़ार वर्ष कम होते हैं कलयुग में। इस प्रकार से जो सबसे बड़ा इसी तरह का अगर हम देखें तो जो सबसे बड़ा जो पाप लगता है, यानी कि जो सबसे ज़्यादा समय जो कलयुग का कम हो रहा है सबसे ज़्यादा इस प्रकार की घटनाओं में, वो है गौ हत्या। यानी कि गौ हत्या पर लगभग लगभग एक लाख वर्ष कम हुए हैं।
कलयुग से। यानी कि कलयुग का जो समय अवधि घटी है चार लाख बत्तीस हज़ार में से, उनमें से हम ये कहते हैं कि तीन लाख बत्तीस हज़ार ही शेष रहा है। यदि बाकी सब ठीक है और सिर्फ गौ हत्या ही हो रही है तो उससे भी, यानी कि दस हज़ार, पाँच हज़ार, आठ हज़ार ये सब मिला के अलग है, लेकिन गौ हत्या में एक लाख वर्ष लगभग कम हुए हैं कलयुग में गौ हत्या के कारण। जो हम देख रहे हैं कि गौ हत्या तमाम हमारे शंकराचार्य, पिछले वीडियो में मैंने आपको बताया हमारे शंकराचार्य जी किस प्रकार से पच्चीस से तीस हज़ार किलोमीटर की पैदल वो जो यात्रा कर रहे हैं, पूरे भारत भ्रमण पर निकले हुए, और उन्होंने गौ रक्षा के लिए आंदोलन चलाया। गोध्वज यात्रा हर एक राज्य में, हर एक बड़े शहरों में उन्होंने गोध्वज की स्थापना करने का संकल्प लिया और करने के प्रयास कर रहे हैं। और, और अभी उन्होंने एक नया खुलासा किया कि कश्मीर में किस प्रकार से धारा तीन सौ सत्तर को हटाया, लेकिन वहाँ पर एक बहुत बड़ा पाप और हो गया हिंदुओं से। यानी कि हम बहुत जो खुश हो रहे थे कि धारा तीन सौ सत्तर हट गई कश्मीर से और अब हमें खुश हो जाना चाहिए क्योंकि अब कश्मीर पूरी तरह से भारत का हो गया, लेकिन हम देख रहे हैं कि उससे धारा तीन सौ सत्तर हटने से एक बहुत बड़ा जो महापाप हुआ हिंदुओं से, वो किसी से अछूता नहीं रहा। मतलब अभी तक किसी को ज्ञात ही नहीं है कि उसमें कहाँ बहुत बड़ा पाप हुआ, तो वो सरकारों ने हमसे छुपाया। उसमें एक कोई कानून था, कानून का एक नियम उसमें वो जो लागू था कि रणवीर एक्ट जो था वहाँ पर अठारह सौ अड़तीस समथिंग या उन्नीस सौ अड़तीस समथिंग में वहाँ कोई नियम, नया कानून पास हुआ था। उसके अनुसार वहाँ पर गौ हत्या प्रतिबंधित थी और गौ हत्या पर दस साल की सज़ा थी और कुछ जुर्माना भी था। अभी धारा तीन सौ सत्तर जब तक थी तब तक वो कानून वहाँ पर लागू था और वहाँ पर गौ हत्या प्रतिबंधित थी पूर्ण रूप से। उसको खाना तो दूर की बात, उसको मतलब उसको प्रताड़ित करना भी प्रतिबंधित था। तो वहाँ पर आप कश्मीर को आप देख सकते हैं कि चोरी छुपे जो भी हो रहा हो, लेकिन कानूनी नज़र में वहाँ नहीं आना चाहिए था, वो चीज़ थी। लेकिन जैसे ही धारा तीन सौ सत्तर हटी, तीन सौ दो, दो हज़ार उन्नीस में शायद ही हटी है, तो उसके बाद से वहाँ पर गौ हत्या धड़ाधड़ होती जा रही है और लाखों की संख्या में, अब तक हज़ारों की संख्या में वहाँ पर गौ हत्या हो चुकी है और पंजाब की तरफ से वहाँ जा रही है। तो हमारे शंकराचार्यों ने बताया है कि कैसे भर के वहाँ गायें जा रही है, बल्कि पंजाब से भी वहाँ पर गोमांस भेजा जा रहा है। तो ये एक हम विडंबना कह सकते हैं। तो यही एक कारण, कारण है कि गौ हत्या के कारण एक लाख वर्ष कम हुए। तो ये सरकारों ने हमसे छुपाया। हम हिंदूवादी मानते हैं सरकारों को, किसी भी सरकार को, किसी भी नेता को, लेकिन ये हमारी एक मानसिक स्थिति ऐसी बन गई है कि हमें हिप्नोटाइज करके उन्होंने राजनीतिक तरीके से पूरी तरह से बंदी बना लिया हमने दिल दिमाग को हमारे। तो हमें दिल दिमाग खोलने की आवश्यकता है, सनातन धर्म को अपनाने की ज़रूरत है, ताकि हम धर्म को धारण करें और राजनीति और राजनेताओं से मुक्त हो जाएं।
इस पर भी मैं एक अलग वीडियो बनाने की प्रयास करूंगा। तो ये एक लाख वर्ष गोहत्या के कारण संपूर्ण पृथ्वी पर गोहत्या हो रही है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ भारत भूमि पर हो रही है, लेकिन भारत भूमि पर जो हो रही है वो ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि भारत भूमि ही ऐसी भूमि है जिसने अभी तक पृथ्वी को कलयुग की समाप्ति तक बचा के रखने की क्षमता धारण की हुई है। और इस प्रकार से झूठ बोलने की घटनाओं से पाँच हजार वर्ष कम हुए। कलयुग के जो पाँच हजार वर्ष झूठ बोलने के कारण कम हुए, उन्हीं में से एक ये भी घटना है। तो मित्र द्रोह की घटनाओं से छः हजार वर्ष कम हुए। मित्र के साथ द्रोह करना, विद्रोह करना, मित्र को धोखा देना या इस प्रकार की घटनाएं करना दोस्तों के साथ, मित्रों के साथ, तो वो उससे भी पाँच हजार वर्ष, छः हजार वर्ष कम हुए। इसी प्रकार से अतिथि सत्कार न होने की घटना से छः हजार वर्ष, यानी कि मेहमानों की आवभगत ठीक से न करना, दिल से न करना, उनका उनका सम्मान न करना, अतिथि मतलब मेहमानों का, कोई भी हमारे घर जो आता है मेहमान या हम जाते हैं तो हमारा सत्कार नहीं होता है, तो उसके कारण हम देख रहे हैं कि छः हज़ार वर्ष उसमें भी कम हुए हैं। हालांकि ग्रामीण क्षेत्रों में चले जाएं, हम रिमोट एरिया में चले जाएं, हम गरीबों के घर में चले जाएं, तो आज भी वहाँ पर अतिथि सत्कार बहुत अच्छा होता है। पहाड़ों में यदि हम चले जाएं तो हिमाचल में, उत्तराखंड में या बिहार के किसी छोटे गांव में चले जाएं, या फिर हम हम झारखंड में चले जाएं, मध्य प्रदेश में चले जाएं, तो छोटे घरों में जो सम्मान मिलता है मेहमानों को, वो सम्मान, और शहरों में शहरी आबादी के द्वारा जो सम्मान दिया जाता है कि यार ये फिर आ गया, दो दिन रह के जाएगा, हमारे पास ना टाइम है, ना खाने को है, ना हम समस्या ये है ना वो है, तो ये सब चीज़ें शहरों की तरफ ज़्यादा हम देख रहे हैं कि ये जो पाप, अत्याचार और ये कलयुग का जो क्षरण हो रहा है शहरों की तरफ से बहुत ज़्यादा हो रहा है। इसी प्रकार से हम अगर कहें कि ब्राह्मण के द्वारा होने वाले व्यभिचार की घटना से बीस हज़ार वर्ष कम हो रहे हैं, यानी कि ब्राह्मण द्वारा भी पाप किए जा रहे हैं, ब्राह्मण भी उनमें कहीं ना कहीं लिप्त है। और राजनीतिक स्तर को आगे ले जाने में, राजनीति को आगे ले जाने में ब्राह्मणों का भी योगदान है। और राजनेताओं को की पूजा करना, उनके चरण वंदना करना और उनके उनके लिए दरियां बिछाना और उनके सम्मान में स्वयं बिछ जाना और उनके लिए मर मिटने को तैयार हो जाना नेताओं के लिए, तो ये यही एक सबसे बड़ा कारण है कि कलयुग का क्षरण हो रहा है और बीस हज़ार वर्ष कम हो रहे हैं इस प्रकार से। तो ये कुछ ऐसे कारण हैं जिनको हम कह सकते हैं कि इनके कारण कलयुग घोर अंधकारमय स्थिति में पहुंच रहा है और ये पाँच हज़ार वर्षों में सिमट कर रह जाएगा, ऐसा हमारा अनुमान है। तो लंबा वीडियो हो जाएगा, इस कारण से मैं इस वीडियो को यहीं स्टॉप करता हूं। और ये जो मैंने दस टोटल तेईस पॉइंट है मेरे पास जो मैंने नोट कर पाया हूँ, उसमें से दस पॉइंट मैं आपको बता चुका हूँ और अगले कुछ पॉइंट्स मैं अपने अगले वीडियोस में बताने का प्रयास करूँगा कि किस प्रकार से ये कलयुग का टोटल जो है ओवरऑल कितने कितने वर्ष कम हो रहे हैं और कैलकुलेशन क्या कहता है इसका। तो ये थी मेरी आज की जानकारी और मेरे ये विचार, यदि आप लोगों को मेरी ये जानकारी और विचार अच्छे लगते हो तो कृपया कमेंट बॉक्स में मुझे जरूर बताओ। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय श्री राम।